नर्सी और सीए के मुद्दे पर जिस तरीके से देश के अंदर विभाजल की राजनीच चल रही है तो हमारे पास अब कुछ दस्तावेज है नहीं दिखाने के लिए कि हम लोग सरकार को क्या दिखाए जिस तरीके से देश के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी और देश के ग अचा नहीं है दिखाने के लिए तो इस मुल्क के हम पाशिंदे हैं इस मुल्क के रहने वाले हैं पीडियों दर पीडि इसी मुल्क में रहे हैं और जमीदोज हो गए हैं तो हम अपने पुर्खों की कबरगा पर आकर कि उनसे इस बात की गवाही ले रहे हैं कि आप उठी और गवाही दीजे के हम पासिंदे में हम रहनुमा है और और अगर समय इनको निकाला जाए इनकी कब Rice को फिकर मत कर मेरे दोस्त उसने कहा है कि एक हिंच नहीं हटेंगे इंशालला वो नर्सी और सीए के मुद्दे पर जिस तरीके से देश के अंदर विभाजन की राजनीच चल रही है तो हमारे पास अब कुछ दस्तावेज है नहीं दिखाने के लिए कि हम लोग सरकार को क्या दिखाए जिस तरीके से देश के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी और देश के ग हमारे पास कुछ बचा नहीं है दिखाने के लिए तो इस मुल्क के हम पाचिंदेह हैं इस मुल्क के रहने वाले हैं पीडियों दर्पीडीं इसी मुल्क में रहे हैं और अगर डिटेंशन कैम्प में हमको रखा जाता है तो हमारे पूर्खों की कबरगां से इनको भी निका ला जाओ इनकी कबरों को भी उठा करके टिटेंशन कैम पर रखा जाए इसलिए मैं आपका आई हुआ है मत रो मेरे भाई इस मुल्क की निया पालिका पर और इस मुल्क के समिधान पर हम सब को भरोसा है मेरे बाई इंशाल्ला हमारी जीत होगी फिकर मत कर मेरे दोस्त उसने क रहा है कि एक हिंच नहीं हटेंगे इंशाल्ला वो बिल्कुल से सरकार से और सी और सी एक मुद्दे पर जिस तरीके से देश के अंदर विभाजल की राजनीच चल रही है तो हमारे पास अब कुछ दस्तावेज है नहीं दिखाने के लिए कि हम लोग सरकार को क्या दिखाए जिस तरीके से देश के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी और देश के ग्रे मंत्री अमिश्या जी लगातार हमला कर रहे हैं और यह सवाल कर रहे हैं कि आप NRC और CCA कि जद मेगार आ रहे हैं तो आपको अहम दस्तावेज दिखाने पलेंगे तो हम लोग अपने पुर्खो कि इसी मुल्क में रहे हैं और इसी मुल्क में जमीदोज हो गए हैं तो हम अपने पुर्खों की कब्रगा पर आकर कि उनसे इस बात की गवाही ले रहे हैं कि आप उठी और गवाही दीजे कि हम इस मुल्क के हैं इस मुल्क के हम रहनुमा है और अगर डिटेंशन कैम्प मे हमको रखा جाता है तो हमारे पुर्खों की कब्रगास इनको भी निकाला जाओ इनकी कब्रों को भी उठाकर कि टेंसनद्य केयर स्थ DU नहीं पर लगप मत रूमेरे भाई इस मुझative की नेय आई पालिका पर और इस मुल्क के समिधान पर हम सब को भरोसा है मेरे भाई इन्शाल्ला हमारी जीत होगी फिकर मत कर मेरे दोस्त उसने कहा है कि एक हिंच नहीं हटेंगे इन्शाल्ला वो बिल्कुल से सरकार करेंगे